हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर से आ गई हूँ आज आप लोगों के साथ, क्योंकि मेरे मोबाइल में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी तो मैंने वीडियो बहुत दिन से नहीं बना पाई तो मैं फिर से वापस आ गई हूँ। तो ये देखिए, मैं बना रही हूँ आज तोरई की चटनी। तो मैंने अच्छे से पहले तोरई को वॉश करके रख दिया था और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और ये तोरई की चटनी इतनी अच्छी बनके रेडी होती है कि अगर आपके बच्चे सब्ज़ी वगैरह नहीं खाते तो इस तरह से बनाइए और बहुत ही फ़ायदेमंद होती है ये चीज़। आज मैंने बनाई तो सोचा आपके साथ वीडियो शेयर की जाए, लेकिन मेरे बच्चे को इतनी पसंद आई कि आज उसने इसी चटनी से रोटी खा ली, वरना वो तोरई की सब्ज़ी बिल्कुल भी नहीं खाता। और मैं आगे और तरह की भी मतलब चटनी बनाना सिखाऊँगी आप लोगों को तो तब तक आप लोग इस वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा इस चैनल को। और बहुत ही टेस्टी बनती है, दस मिनट में बन के रेडी हो जाती है। तो आपकी Maya ki Ghar ki Rasoi फिर से लौट आई है आप लोगों के साथ एक नई वीडियो लेके। नए चैनल को फिर से मतलब चैनल तो वही है पर अच्छे से वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया है मैंने अब। तो ये देखिए, सबसे पहले ले ली मैंने दो तोरई। और ये मैं आपको बता दूँ, ये मेरी छत पे लग रही थी, बिल्कुल ताज़ी है, एकदम फ्रेश। अभी बस तुरंत तोड़ के लाई हूँ मैं इसकी भी वीडियो किसी दिन आपको बताऊँगी जो छत पे लग रही है ना तोड़ के। तो अभी फ़िलहाल मैंने नहीं बता पाई। तो ये देखिए, एकदम बिल्कुल फ्रेश है, ताज़ी। इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और अच्छे से पोंछ लिया है एकदम बढ़िया। और इसको बस अच्छे से एकदम बढ़िया मतलब एक इतना भूज लेना है, जैसे हम बैंगन का भरता बनाते हैं ना तो उसमें अच्छे से भूज लेते हैं ना तो वो जो काला कालापन होता है ना वो आ जाए और अंदर से एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। बस इस तरीके से भून लेना है, क्योंकि आज की जो रेसिपी है ना, जो चटनी है ना, वो इतनी मज़ेदार बनने वाली है कि आप भी अगर एक बार बना के खाओगे तो आप सब्ज़ी भूल जाओगे और तुरंत बन जाती है। दस मिनट की वीडियो है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो फुल देखिएगा। बहुत ही मज़ा आने वाला है आज की वीडियो में आपको। तो लग रही है ना एकदम बढ़िया सिंपल तरीके वाली, और ना बच्चे खाने वाले भी खा जाएँगे, ये मेरी गारंटी है आपसे। अगर आप एक बार इस तरह से चटनी बनाएँगे तो आपके बच्चे खाएँगे ही नहीं, बल्कि उंगली चाटते रह जाएँगे। तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आज आपको मेरी ये चटनी की रेसिपी कैसी लग रही है। और अगर आप चाहो तो ज़्यादा भी कर सकते हो, अगर आप चाहो तो इसको ना जैसे कुकर वगैरह में भी उबाल के बना सकते हो, लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। तेल में भी भून के बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से बनाइए कम ऑयल में, और बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है ये। तो आप एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर की कर लीजिएगा। और आप लोग कैसे बनाते हो इस, इसकी चटनी, कभी बनाई है आपने या ना बनाई तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैंने तो बहुत बार बनाई है, लेकिन मेरा मोबाइल बहुत दिन से ख़राब हो गया था, कुछ भी सही नहीं था तो मैंने दूसरा मोबाइल ले लिया है अच्छा वाला, उससे मैं वीडियो बनाती हूँ और अभी मेरे पास फ़िलहाल स्टैंड नहीं है, वो भी आ जाएगा एक दो दिन बाद, फिर अच्छे से वीडियो एकदम क्लियर बनाऊँगी, बिल्कुल जैसे बनती है। अभी क्या थोड़ा थोड़ा रख के बनाना पड़ता है ना तो इस वजह से। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, मैं वीडियो बनाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए, वीडियो मेरी जाएँगी आपको। पंद्रह दिन से मोबाइल नहीं था मेरे पास तो वीडियो बिल्कुल नहीं आई, लेकिन अब मोबाइल आ चुका है तो आपको रोज़ एक ना एक नई वीडियो देखने को मिलेगी। तो ये देखिए, इस तरह से ले लीजिए चक्कू, और चक्कू से आप एक बार देख लीजिए आपकी तोरई सॉफ्ट हुई है कि, कि नहीं, हाथ बिल्कुल मत लगाइएगा वरना आपका हाथ जल भी सकता है। तो बी केयरफुल, तो प्लीज़ मेरी तरह देख ट्राई ज़रूर कर लीजिए। इस तरह से चिमटे से पहले पलट लीजिए, फिर चक्कू से देखते रहना कि मतलब सॉफ्ट हुई है कि नहीं। हाथ से बिल्कुल मत ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये आग वगैरह से थोड़ा दूर ही रहिएगा क्योंकि जलने का डर रहता है ना। तो आप प्लीज़ केयरफुली काम कीजिए इस तरह से, तो बिल्कुल कुछ भी डर नहीं रहेगा, सब चीज़ बढ़िया तरीके से होती है। और हम लोग अच्छे हैं, ठीक है, तो घर का काम भी कर सकते हैं। अगर हमें ही प्रॉब्लम हो जाए तो काम कौन करेगा। तो बस इस तरह से देखिए अच्छे से मैंने रख दिया है ये ठंडा होने के लिए। और मैंने एक पूरी लहसुन की पूरी कली थी वो ले ली है और अच्छे से लहसुन को कर लूँगी कद्दूकस, क्योंकि इसमें मेन मेन जो भूमिका होती है वो लहसुन की होती है, क्योंकि लहसुन से चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है और लहसुन से ही बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो प्लीज़ आप लोग सोच क्या रहे हो, प्लीज़ प्लीज़ जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर तो कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इससे क्या है, मुझे भी पता पड़ेगा कि कौन-कौन वीडियो देख रहा है, और कमेंट कर दीजिए कि कौन-कौन वीडियो देख रहा है और मेरी वीडियो कैसी लग रही है। आप लोग सोचते तो बहुत हो, लेकिन लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करते, तो जल्दी जल्दी कर दीजिएगा। तो बस इस तरह से देखिए लहसुन को कर लेंगे अच्छे से कद्दूकस, और साथ में जो तोरई रखी थी ना भूंज के, वो भी ठंडी हो चुकी है। अगर आप चाहो तो इनको ऐसे भी छील सकते हो या पानी से भी धो के अच्छे से छील सकते हो। मैं दो तीन तरह से बताऊंगी, अगर आपको इस तरह से छीलना नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं है। एक ले लीजिए चक्कू और बस इस तरह से चला दीजिए, जैसे हम आलू वगैरह छीलते हैं बस उसी तरह से अच्छे से एकदम बढ़िया फ्रेश छिल जाएंगी। पानी वगैरह से भी कोई दिक्कत नहीं है धोने में, पर लेकिन मैंने आज बिल्कुल भी कुछ भी ऐसा यूज नहीं किया है, बिल्कुल एकदम बढ़िया ऑर्गेनिक तरीके से बनाई है, जो सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी एकदम फ़ायदेमंद हो। तो देखिए इसको भी मैं अच्छे से कद्दूकस कर लूँगी। अगर आप चाहें तो मिक्सी के जाल में भी कर सकते हो, अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो आप हाथ से भी कर सकते हो, क्योंकि ये इतनी सॉफ्ट हो जाती है। पर मैंने तो पहले तो एक ही इससे करी थी, फिर उसके बाद हाथ से भी कर दी, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है एकदम बढ़िया बैगन के भरते जैसी नहीं। और स्वाद तो इनका इतना टेस्टी आया कि आज सब लोगों ने बहुत ही अच्छे से खाई। पर मेरे पास फ़िलहाल थोड़ी दो ही थी ना, अभी दो लग रही थी ना ऊपर, तो मैंने दो ही तोड़ी, बाद में लगेंगी ना चार पांच, फिर मैं आपको उसकी वीडियो तोड़ती हुई भी दिखाऊंगी, क्योंकि यहाँ छत पे बेल आ चुकी है, बगल में।
लगी थी वो बेल ऊपर आ गई तो उसी में ये लग रही है। और साथ में ले लिए मैंने तीन हरी मिर्ची और क्योंकि दो तोरई के हिसाब से तीन हरी मिर्ची अच्छी है, क्योंकि ये काफ़ी चटपटी है ना, थोड़ी सी तीखी ज़्यादा है, अगर आप चाहो तो कम तीखा भी डाल सकते हो, लेकिन फ़िलहाल मुझे तीखा बहुत ही पसंद है। और इसमें बच्चों को भी बिल्कुल तीखा नहीं लगा, क्योंकि ये इतनी टेस्टी बनी थी कि वास्तव में आज खा के बहुत ही मज़ा आ गया है। ऐसी सब्ज़ी शायद कभी आप लोगों ने ना खाई हो तो प्लीज़ इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। तो ये देखिए, आज मिक्सी से कुछ भी नहीं किया, सिर्फ़ हाथ से ट्राई किया है। और मेरा गला थोड़ा सा बैठा हुआ है तो आप लोग प्लीज़ गले पे मत जाइएगा। और देखिए, लहसुन, जीरा थोड़ी सी मैंने हींग ले ली है। और ये जो कुछ भी सामान रखा है, वो ऑयल भी मैंने बिल्कुल कम ही लिया है, क्योंकि इसमें ऑयल का कुछ ज़्यादा काम है नहीं। और हींग आप बढ़िया वाली लीजिएगा, जो थोड़ी डले और नमक भी मैंने ले लिया है। तो ये देखिए, लहसुन और जीरे को अच्छे से साथ में डाल दिया है। और इनको सबसे सबको अच्छे से भून लो। तो प्लीज़ प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही तो आपको फिर से याद दिला दूँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा इस चैनल को। और साथ में डाल दिए मैंने हींग। हींग मैंने इसलिए थोड़ी डाली क्योंकि वो हींग बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी है तो उसमें ज़्यादा हींग डालने की ज़रूरत नहीं है, वरना ज़्यादा हींग हींग हो जाएगी तो वो थोड़ा सा स्वाद में डिफरेंट हो जाता है। और साथ में डाल देंगे नमक। और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा क्योंकि अभी क्या इस इस टाइम बरसात का मौसम है तो नमक थोड़ा सा आ, मतलब सीड सीड सा जाता है तो मुझे थोड़ा डर लगता है डालने में कहीं ज़्यादा ना हो जाए कम हो जाएगा तो ऊपर से भी डाल सकते हो तो मैं नमक थोड़ा सोच सोच के डालती हूँ। तो आप लोग अगर ऐसे डालते हो तो आप भी अपने हिसाब से डाल लीजिएगा कि कोई नमक का कोई टेस्ट नहीं होता नमक तो आप अपने स्वाद के अनुसार डाल ही सकते हैं। और बस इसको अच्छे से दो मिनट के लिए चला दीजिए और ये देखिए चटनी हमारी कितनी अच्छे से रेडी हो चुकी है। लग रही ना एकदम बढ़िया टेस्टी, कलर भी नहीं गया, बिल्कुल बहुत ही प्यारा आया था। और दो तोरई से इतनी चटनी बनी है जिससे मैंने, बच्चे ने और मेरे हस्बैंड ने, हमने तीनों ने बहुत अच्छे से खा ली और मेरे छोटे बच्चे ने भी खा ली मतलब चार जने ने इस चटनी में खाया, बहुत ही मज़ा आया। तो आप भी बनाइए, खाइए घर पर और बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही फ़ायदेमंद। और बच्चों को खास करके ऐसी चटनी अच्छी लगेगी जो सब्ज़ी वगैरह नहीं खाते। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ओके बाय।